हेलो गाइस, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। क्या आपने कभी सोचा है इको फ्रेंडली संतरे का जूस? चलिए तो आज हम वही सीखने वाले हैं। संतरे का जूस बनाने के लिए सबसे पहले हम संतरे का ऊपर का हिस्सा काट देंगे। आपको बहुत पतला सा हिस्सा काटना है। फिर उसमें चम्मच की सहायता से अंदर का जितना भी गुद्दा है वो स्क्रैप करके निकालना है। देखिए, जिस तरह मैं धीरे धीरे स्पून को अंदर डालने की कोशिश कर रही हूँ, आपको वैसे ही करना है। और पूरा अंदर से गुद्दा पहले स्पून की सहायता से घुमाकर अब उसको डायरेक्ट मिक्सचर ग्राइंडर के अंदर हम डाल देंगे। देखिए, ध्यान रखिए ये करते टाइम जो छिलका है वो फटे नहीं और ना ही नीचे से टूटे। ये आसानी से बाहर आ जाएगा। स्कूप करने के बाद आपको ध्यान रखना है कि अंदर जितने भी बीज है वो आपको निकाल देना है। ये मैंने ऑफ कैमरा कर लिया था। मैंने यहाँ पे पाँच संतरे लिए थे और उसका गुद्दा निकाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे शुगर। शुगर आप अपने मिठास के हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे फोर टेबलस्पून शुगर ली है। साथ ही हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर और साथ ही हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक। ये भी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अब हम इसको मिक्सचर ग्राइंड कर देंगे। इस स्टेज पे आपको पानी ज़रा भी नहीं डालना है। अब हम इनको छान लेंगे। मीनवाइल गाइस, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये मेरा इको फ्रेंडली वाला आइडिया आपको कैसा लगा ये कमेंट में ज़रूर बताना। लाइक और शेयर करना मत भूलना। पानी ना डालना, जितना भी जूस है इसमें रस्सा है वो आप छन्नी और चम्मच की सहायता से निकाल दीजिए। अब हमारा जो छिलका था वो हमारे ग्लास की तरह यहाँ पे एक्ट करेगा और ये हमारा इको फ्रेंडली तरीका है। इसमें हम जूस भर देंगे। देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। मैं इसे गार्निश करूँगी मिंट लीव्स के साथ। तो तैयार है हमारा इको फ्रेंडली संतरा जूस। आप भी अपने घर पे ज़रूर ट्राई करना। Thank you guys for watching. Bye.